तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को बचाने के लिए। सो, आज का जो टॉपिक है वो है नए Stripe Customers को ActiveCampaign पर Contact बनाएं कैसे ऑटोमेटिकली, है ना। ऑटोमेटिकली प्रोसेस बता देता हूं। सबसे पहले तो स्ट्राइप पे जैसे ही कस्टमर क्रिएट होता है ऑटोमेटिकली ActiveCampaign पे Contact क्रिएट हो जाता है, ठीक है। कैसे हो रहा है ये सब? ये सब हो रहा है एक automation की हेल्प से। Automation जो हमने सेट किया है स्ट्राइप और ActiveCampaign के बीच में। आगे बताने से पहले इन दोनों एप्लीकेशंस के बारे में बता देता हूं। स्ट्राइप हमारा एक पेमेंट गेटवे है और ActiveCampaign हमारा एक ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर है, ओके। इन दोनों का इंटीग्रेशन कराना है, बट एक छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है ना कि स्ट्राइप का ActiveCampaign से कोई भी कनेक्शन नहीं है, इतना सा भी नहीं, ओके। सो इन दोनों का कनेक्शन कराने के लिए हम यूज करेंगे एक सॉफ्टवेयर का। काफी इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करेगा स्ट्राइप को ActiveCampaign से इंटीग्रेट करने में, ऑटोमेट करने में। और बेस्ट पार्ट बता दूं आपको इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल बंदा भी ये automation बहुत ही इजीली सेट कर सकता है। तो ये automation मैं कैसे सेट करता हूं, स्टेप बाय स्टेप करके दिखाता हूं अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A W L Y Pabbly dot com, press enter. So ये है Pabbly डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे, अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैंने अपना अकाउंट जो है वो ऑलरेडी बना लिया है, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। Then first option आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करना होगा एक्सेस now पे। ओपन हो जाएगा डैशबोर्ड Pabbly Connect का। राइट हैंड साइड में ऑप्शन है क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर क्लिक करेंगे। Then अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा, मैं नाम दे देता हूँ Stripe to ActiveCampaign, okay campaign, ठीक है। मैंने नाम दिया है Stripe to ActiveCampaign, आपको जो नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में। ओके, सो वर्कफ्लो को हमने नाम दिया तो हमारे सामने आई हैं दो विंडोज़, एक है ट्रिगर विंडो, एक है एक्शन विंडो। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मींस do this, ऐसा कर दो। टॉपिक के अनुसार स्ट्राइप में जब भी कोई न्यू कस्टमर क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली ActiveCampaign में भी वो एज अ Contact क्रिएट हो जाए। ओके, सो हम इसमें जो हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन होगा वो होगा स्ट्राइप, और ट्रिगर इवेंट जो होगा वो होगा स्ट्राइप में कस्टमर क्रिएट होना। सो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा चूज एप्लीकेशन में स्ट्राइप देन इसको चूज़ कर लूँगा स्ट्राइप को। ओके, देन ट्रिगर इवेंट में मैं चूज़ करूँगा न्यू कस्टमर को। यहाँ पे और भी सारे ऑप्शन हैं, आप इनमें से किसी को भी चूज़ कर सकते हैं अपने वर्कफ्लो के अकॉर्डिंग। मेरी जो नीड है वो है न्यू कस्टमर, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा ट्रिगर कब काम करे, जब भी मेरे स्ट्राइप में न्यू कस्टमर क्रिएट हो। ट्रिगर इवेंट को चूज़ करने के बाद Pabbly Connect ने दिया है मुझे एक वेबहुक यूआरएल, जिसको मैं कॉपी कर लेता हूं और नीचे दिए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस जिन्हें मैं फॉलो करता हूं। चलता हूं मेरे स्ट्राइप के अकाउंट पे, क्योंकि मुझे इंटीग्रेट करना है मेरे Pabbly Connect को मेरे स्ट्राइप के अकाउंट से। ओके, आ गया। देन यहाँ पे एक ऑप्शन है डेवलपर्स का, उस पर क्लिक करना है। डेवलपर्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है वेबहुक्स का, क्लिक करना होगा वेबहुक्स पे। ओके, वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप देख रहे होंगे काफ़ी सारी वेबहुक्स पहले से क्रिएट हो चुकी हैं, है ना। सो मैं इन पे ध्यान नहीं दूंगा, मैं एक न्यू जो है वेबहुक क्रिएट करूंगा। क्लिक करूंगा ऐड एंड पॉइंट पे। ओके, ऐड एंड पॉइंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं एंड पॉइंट यूआरएल जो फिल करूंगा ना, वो जो मुझे Pabbly Connect ने दी है उसको कॉपी करूंगा और यहाँ पे स्ट्राइप में आके एंड पॉइंट यूआरएल के सेक्शन में पेस्ट कर दूंगा। सिंपल डिस्क्रिप्शन को स्किप करूंगा। देन सिलेक्ट इवेंट के अंदर मैं चूज़ करूंगा हमारा जो है क्रिएट कस्टमर। ओके, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कहाँ है, नीचे स्क्रॉल करके पर्सन, रडार, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। एक सेकेंड, यहाँ पे हम आ जाते हैं choose customer created from select event drop down. Okay, customer created वाला हमें जो है चूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पे हमें जैसा कि इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है। ओके, सो यहाँ पे मुझे कहीं दिख नहीं रहा है अकाउंट, सॉरी, है ना, अकाउंट, ये अकाउंट का है, चार्ज, कूपन, क्रेडिट, ये रहा कस्टमर। ओके, कस्टमर के नाइनटीन जो है इवेंट्स हैं कस्टमर क्रिएटेड। ओके, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई कस्टमर क्रिएट हो तब जो है मेरा ट्रिगर काम करे। ऐड इवेंट पे क्लिक कर दूंगा, देन ऐड एंड पॉइंट पे क्लिक कर दूंगा, सिंपल, ठीक है। सो यस, यहाँ पे जो है एनेबल हो गया है स्टेटस, मतलब हमारी वेबहुक सक्सेसफुली ऐड हो गई है। देन यहाँ पे आप देख रहे होंगे वेट कर रहा है वेबहुक के रिस्पॉन्स करने का Pabbly Connect. ओके, तो चलते हैं आ, जो है कस्टमर क्रिएट करते हैं और चेक करेंगे कि उसकी डिटेल्स Pabbly Connect के पास पहुंचती हैं या नहीं। तो ठीक है, क्लिक करूंगा कस्टमर्स पे। देन मैं यहाँ पे ऐड कस्टमर पे क्लिक करके एक न्यू कस्टमर जो है ऐड कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं गैरी मॉनरो के नाम से एक जो है कस्टमर ऐड कर देता हूँ, जिनका ईमेल एड्रेस है Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com. Description आपको डालना है, डालिए, मैं उसको स्किप कर रहा हूँ। ओके, फ़ोन नंबर यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ eight two six nine three double six nine one three. Okay, phone number भी डाल दिया है मैंने। चूज़ अ कंट्री, सो मैं यहाँ पे इंडिया, ओके चूज़ कर लेता हूँ इंडिया, ठीक है, है ना। आ, नीचे आ जाता हूँ, बाकी सारी जो है मैं चीज़ें स्किप कर रहा हूँ, है ना। एक कस्टमर को क्रिएट करने के लिए इतनी डिटेल्स काफ़ी होती हैं, आप इन सभी को फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऐड कस्टमर पे क्लिक कर दूंगा।
सो कस्टमर क्रिएट हो गए हैं गैरी मॉनरो के नाम से। चल के चेक करता हूँ Pabbly कनेक्ट के पास इसकी डिटेल्स पहुंची या नहीं। सो यस, अभी अभी जैसा कि आप देख पा रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है सक्सेसफुली, कस्टमर क्रिएट हुआ है जिसकी डिटेल्स हमारे सामने है। Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com जिनका ईमेल था, जैसा कि हमने वहाँ फिल किया था, यहाँ पे आ गया है। Name Gary Monroe, phone number एकदम सही, मतलब कि हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है हमारे स्ट्राइप को Pabbly कनेक्ट से। अब जब भी हमारे स्ट्राइप में हम कोई न्यू कस्टमर क्रिएट करेंगे तो उसकी सारी डिटेल्स Pabbly कनेक्ट के पास पहुंच जाएंगी। ठीक है, अब मैं चाहता हूं कि ये जो गैरी मॉनरो है ये एज अ कॉन्टैक्ट ऐड हो जाए मेरे किसमें, ActiveCampaign में। उसके लिए मुझे सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा ActiveCampaign को। सो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ActiveCampaign और चूज़ कर लेता हूँ। सो ActiveCampaign को चूज़ करने के बाद एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे create a contact. Okay, create a contact, क्योंकि हम चाहते हैं कि Contact क्रिएट हो। ठीक है, कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद ऐड न्यू कनेक्शंस पे कनेक्ट, तो न्यू कनेक्शन के लिए मुझसे मांग रहा है एपीआई की और यूआरएल। एपीआई की और यूआरएल कहाँ मिलेगा, उसके लिए चलना होगा हमें हमारे ActiveCampaign के अकाउंट पे। तो ये है मेरा ActiveCampaign का अकाउंट। नीचे ऑप्शन है सेटिंग्स का, क्लिक करूंगा सेटिंग्स पे। देन सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन है डेवलपर का, क्लिक करूंगा डेवलपर पे। सो मुझे ये मिल गया यूआरएल, जिसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और Pabbly कनेक्ट में आके यहाँ यूआरएल के सेक्शन में पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, और ये है मेरी की। ओके, की को मैं कॉपी कर लेता हूँ, पूरी की को। ओके, सो यस, पूरी की को मैंने कॉपी कर लिया है। देन एपीआई की वाले सेक्शन में पेस्ट कर देता हूँ। ओके, सिंपल। एक इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, ये जो यूआरएल है ना हमने जो डाली है, इसमें हमें इस तरीके से डालनी है जैसे कि हमें एग्जांपल के तौर पे दिया हुआ है। ये H T T P slash slash हमको हटा देना होगा। ओके, हमें सिर्फ इतना जो है यूआरएल डालना है। ठीक है, अब क्या करते हैं, सेव पे क्लिक कर देते हैं। ओके, सेव पे क्लिक कर देते हैं। सो सेव पे क्लिक करने के बाद जो हुआ, हमारा ActiveCampaign सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया Pabbly कनेक्ट से। कनेक्ट होने के बाद हमारे सामने सबसे फर्स्ट जो फील्ड आई है ईमेल की, जो कि रिक्वायर्ड है। यहाँ पे हमें ईमेल मैप करना होगा। मैप करना क्या होता है, जब हमें ट्रिगर एप्लीकेशन से कोई डेटा मिलता है, जब वही सेम डेटा हम हमारी एक्शन एप्लीकेशन में सेलेक्ट करके ऐड कर देते हैं तो उसी को हम कहते हैं मैपिंग। ठीक है, चलिए एग्जांपल देके बता देता हूँ। ठीक है, ईमेल की ब्लैंक फील्ड है, क्लिक किया उस पर, नीचे ऑप्शन आने लगा स्ट्राइप का, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। क्लिक किया उस पर तो सारा डेटा ओपन हो गया स्ट्राइप से मिला हुआ। ईमेल की सही वैल्यू को फाइंड करना है, जो हमारे कस्टमर थे किसमें, स्ट्राइप के अंदर, उनका ईमेल हमें यहाँ पे मैप करना है। तो उनका ईमेल क्या था, यहाँ पे ये रहा गैरी मॉनरो, ऐड कर दिया। सिंपल। फर्स्ट नेम मैप कर देते हैं ऐसे ही, है ना, इसी को हम मैपिंग कहते हैं ना सिंपली। ओके, फर्स्ट नेम था गैरी मॉनरो, गैरी मॉनरो, ठीक है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम आता है इसमें, तो इसके लिए हमें हमें वहाँ पे से पूरा ही नेम मिला है, सिर्फ पूरा नेम मिला है, मतलब गैरी मॉनरो पूरा का पूरा मिला है, तो हम यहाँ पे गैरी मॉनरो ऐड कर रहे हैं। लास्ट नेम में भी हम जो है फर्स्ट नेम लास्ट नेम हम ऐड नहीं कर रहे हैं, फ़ोन नंबर हम ऐड कर देते क्योंकि फर्स्ट नेम के अंदर ही फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों है, है ना। अगर मैं यहाँ पे लास्ट नेम में भी नाम ऐड कर दूंगा तो यहाँ पे गैरी मॉनरो गैरी मॉनरो दो बार हो जाएगा। ओके, है ना।
Phone number phone number map कर देते हैं, ठीक है, ये रहा फ़ोन नंबर। सिंपल क्लिक करते हैं save and send test request पे, ओके। और फिर चल के चेक करेंगे हमारे ActiveCampaign की कॉन्टैक्ट लिस्ट में, पहले ही ओपन कर लेता हूँ मैं, है ना। ActiveCampaign की कॉन्टैक्ट लिस्ट में चल के चेक करेंगे कि वहाँ पे गैरी मोनरो के नाम से कोई कॉन्टैक्ट क्रिएट होता है या नहीं। अभी तक यहाँ पे कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है, ठीक है। क्लिक करता हूँ save and send test request पर, ओके। क्लिक किया मैंने save and send test request पे, रिस्पांस रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली और एकदम पॉजिटिव रिस्पांस रिसीव हुआ है। चल के चेक कर लेते हैं ActiveCampaign में कि वहाँ पे गैरी मोनरो के नाम से कोई कॉन्टैक्ट ऐड हुआ है कि नहीं, है ना। तो अभी तक मुझे कोई भी नहीं दिख रहा है। रिफ्रेश करके एक बार चेक कर लेता हूँ, ओके। तो मैंने रिफ्रेश किया, ओके। सो रिफ्रेश करने के बाद जैसा कि आप लोग देख रहे हैं गैरी मोनरो के नाम से सक्सेसफुली एक कॉन्टैक्ट जो है वो हमारे सामने क्रिएट हो गया है। मीन्स हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है हमारे जो है स्ट्राइप को ActiveCampaign से। अब जब भी हमारे स्ट्राइप में कोई न्यू कस्टमर क्रिएट होगा तो ऑटोमेटिकली ActiveCampaign में वो एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं, ऑटोमेट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.